अब देखिए नेता लोग जो है, आप दिल्ली में हैं, आपके पास घर है, ये सब है, अब उसके बारे में आप सोचिए। और मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी, यदि आज राहुल जी सफल नहीं हो रहे हैं, जो भी कारण हो, अरे आप, आप, आप यदि अध्यक्ष नहीं तो उससे क्या आपका रोल कम हो जाएगा? राहुल जी अभी भी कहीं कैंपेन करेंगे तो लोग उनको देखने के लिए जाएंगे। जहां तक सचिन Pilot का सवाल है, मैं समझता हूं Pilot का सवाल है, मैं समझता हूं कि देखिए सुमित जी, कांग्रेस पार्टी के साथ के पास एक समय बहुत सारे लीडर्स थे। आप यदि आज किसी को पूछेगा तो आपको नाम निकालने में मुश्किल हो जाएगा। कुछ लोग अच्छे हैं लेकिन बुजुर्ग हैं, कुछ लोग तैयार नहीं होंगे, तो नेता की कमी है कांग्रेस में।
जी।
और यदि सच देखेंगे तो सचिन के बाद में जो मुझे मेरे आंख के सामने कोई ऐसा नेता नहीं समझ नहीं आ रहा है जो हिंदी भी बोल सकता है, अंग्रेजी भी बोल सकता है, जो जिसमें अभिलाषा है, जिसमें लड़ने की एक शक्ति है, जिसमें जो कहते हैं ना कि इच्छा शक्ति भी है, वो ऐसा कोई लीडर नहीं है। राजस्थान में सचिन Pilot ने ये दिखाया कि 23 सीट से 100 सीट लाने में सबसे बड़ा योगदान उनका था।
राइट।
तो यदि आज सचिन Pilot को अध्यक्ष बनाया, इसका मतलब ये नहीं है कि गांधी परिवार का कोई अपमान कर रहा है।
संजय जी, मैं आपके सामने ये सवाल आपके पुराने साथी अभय दुबे के सामने रख देता हूं।
कांग्रेस पार्टी को सोचना पड़ेगा।
ये मौके बहुत कम मिलते हैं मुझे लाइव टीवी पर। आ, बड़ा इंटरेस्टिंग बात है आपने कही है। अभय जी, ये सुझाव पहली बात तो कैसा लगा, और अगर नहीं लगा तो क्यों, और लगा तो क्यों?
सुमित जी मैं बताऊं, संजय जी भी जानते हैं राहुल जी को, मैं भी जानता हूं, कांग्रेस पार्टी को जानता हूं। Rahul Gandhi जी से जब भी मुलाकात हुई एकमात्र बात की उन्होंने, उन्होंने कहा कि वो व्यक्ति केंद्रित राजनीति में कभी आस्था नहीं रखते, वो सामूहिक नेतृत्व की बात करते हैं। आप जितनी स्पीचेस उठाकर देख लीजिए, उनके कृतित्व को देख लीजिए। जो सबसे बड़ी कमजोरी कांग्रेस पार्टी कि हमने सरकार में रहते हुए भी जिस प्रकार मोदी जी ने पूरा प्रचार तंत्र झोंक रखा है, मैं सिर्फ दो तीन छोटे से उदाहरण आपके सामने रखना हूं, उससे उन्होंने ये सिद्ध करने की कोशिश की कि आजादी के बाद अगर कोई पुरोधा हुआ विकास का तो वो वो हुए, जबकि वो चुनाव में ये बातें नहीं करते। हिंदुस्तान में जो बसाहटें हैं वो पांच लाख तिरानवे हजार सात सौ इकतीस है गांव बसाहटें। वहां पर मोदी जी ने कहा कि देखिए आजादी के बाद मैंने सारी बिजली उपलब्ध करा दी। मोदी जी ने जब शपथ ली उस दिन उन्होंने, उन्हीं की सरकार ने बताया कि पांच लाख पिचहत्तर हजार दो सौ उनासी गांव इलेक्ट्रीफाइड थे, सिर्फ उनके सामने अठारह हजार चार सौ बावन गांव शेष थे, लेकिन उन्होंने ये प्रचारित किया। जो आपने आज बात की, आप इकोनॉमिक सर्वे उठाइए मोदी जी का, आखिरी बात 2016 का, विनम्रता से कहता हूं, मोदी जी ने कहा कि आजादी के समय जो गरीबी 70% हिंदुस्तान में थी वो 20%, सुनिए ना, 20% लाकर खड़ी कर।
नहीं, पर अभय जी, आप संजय संजय झा आपकी बात का जवाब देना चाहते हैं।
तो ये, ये उपलब्धि
अगर आपकी उपलब्धियों को नरेंद्र मोदी अपने नाम पे बता रहे हैं और जनता उन पर विश्वास कर ले रही है, जनता उनको मान ले रही है और आपके नए नेतृत्व को नहीं मान रही है, संजय झा ये क्या दिखाता है?
देखिए, अभय जी का मैं दर्द समझ रहा हूं, मैं भी प्रवक्ता रह के इन सब बातों पर बहुत बहस कर चुका हूं, लेकिन देखिए सच्चाई यही है अभय जी कि आज मोदी जी का विश्वसनीयता इतना ऊपर है कि वो कुछ भी बोलते हैं, लोग उन पर विश्वास करते हैं, हम पर नहीं। ये क्यों? और देखिए आप, आप सही बोल रहे हैं, कोविड में जिस तरीके का शासन हुआ बहुत सारी कमजोरी थी, अब बेरोजगारी बहुत बड़ा एक समस्या है, महंगाई बढ़ रही है, ये सब जानते हैं, ये कोई ना नहीं कह रहा है, आप सही कह रहे हैं। लेकिन ये अंत में Rahul Gandhi जी अच्छे हैं, लेकिन आप भी बहुत अच्छे हैं, हम भी अच्छे आदमी हैं, सुमित जी भी अच्छे आदमी हैं। अच्छा बनने, अच्छा बनना तो मैं समझता हूं कि एक विशेषता है एक अच्छा राजनेता के लिए, लेकिन चुनाव यदि आप नहीं जीते तो आप ये बड़े विचारधारा को कैसे बचाइएगा?
बिल्कुल, चुनाव जो बात संजय जी आपने शुरू में कही कि जो जीता वही सिकंदर, और जीतने के लिए आपको चुनाव चुनावी राजनीति करनी पड़ेगी, आपको जमीन पे जाके मेहनत करनी पड़ेगी, आपको दिखाना पड़ेगा, लोगों का जीत जीत दिल जीतना पड़ेगा।
ये तो आपको सोचना पड़ेगा।
शुक्रिया संजय जी, अभय जी, अच्छा लगा आपसे बात करके। मैं और लंबा करना चाहता था, वक्त की कमी है, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया इस बातचीत के लिए। तो कुल मिलाकर अब ये बात निचोड़ निकल कर आ रही है सामने कि कांग्रेस पार्टी के लिए आत्मचिंतन का वक्त है और कांग्रेस पार्टी में Rahul Gandhi या Priyanka Gandhi पार्टी का बेड़ा पार कर सके, नरेंद्र मोदी का मुकाबला कर सके 24 में, वो अभी तो नहीं दिखाई दे रहा है। कमजोर विपक्ष मोदी जी की सफलता की बहुत बड़ी वजह संजय झा बता रहे हैं।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।